आपने कहा कि कोई ये कोई सोचता नहीं है, मुझे कांग्रेस में तो कोई सोचता होगा ऐसे यार कि मोदी किस दिन हटेगा, अपने आप ही हट जाए।
जिस हिसाब से 10 साल से कांग्रेस पार्टी लगी हुई है, ये उनके प्रयास हैं, तो उसमें कई बार मुझे ऐसा लगता है कि ये सोचते हैं कि किस दिन ऐसा आएगा कि जनता खुद ही ये फैसला करेगी और मतलब हमसे हमारे लिए शायद इंडिस्पेंसेबल है।
हम्म।
देखिए, और जाहिर भी है जो जो मशीनरी बीजेपी की है, चुनाव लड़ने की मशीनरी है, जो सिस्टम है, जिस हिसाब से वो लोग काम करते हैं, वैसा कोई कंपैरिजन कांग्रेस पार्टी से नहीं हो सकता। कांग्रेस पार्टी आज भी वैसे ही चल रही जैसे वो चलती थी सालों साल पहले जैसे।
मतलब वो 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 इस मोड में कि जनता अपने आप कभी हटा दे तो हटा दे, हमारे हमसे हम हमारे लड़ने से नहीं होगा।
नहीं, मुझे मुझे उनके काम करने के तरीके से ऐसा लगता है, जिस हिसाब से कांग्रेस पार्टी काम करती है, उनका वही रवैया जो पहले था, जो दस साल पहले था, जो दस साल की यूपीए थी और आज दस साल पूरे हो गए हैं यूपीए को गए हुए, तो मैंने कोई खास बदलाव नहीं देखा उसमें। इन्होंने उदयपुर में एक चिंतन शिविर किया था, उसमें ये तय हुआ था कि कांग्रेस पार्टी एक इलेक्शन सिस्टम डेवलप करेगी, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम डिपार्टमेंट बनेगा एक, और जो बीजेपी से मैच करने की कोशिश करेगा, क्योंकि 2017 के गुजरात के चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया था गुजरात में और लगभग जीत के पास पहुंच गए थे। rahul gandhi ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी थी उस चुनाव के अंदर, लेकिन बहुत नजदीक जाके हारे थे। तो जब उसका आकलन किया कि आप क्यों हारे, हुआ क्या, तो पता ये लगा कि कांग्रेस पार्टी का इलेक्शन सिस्टम जो है, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम, एक डिपार्टमेंट बनना चाहिए ताकि वो बीजेपी से मैच कर सके, कि जिसमें बूथ कमेटी फॉर्म कर सके, जिले लेवल पे काम हो सके, स्टेट लेवल पे काम हो सके, एक पूरा एक पूरा नीचे से लेके ऊपर तक एक काचा साचा का नया तंत्र बने, जैसा बीजेपी के पास है, जैसा जैसा वो कहते हैं हमारे पास पन्ना प्रमुख है या उनके पास ब्लॉक पे लोग बैठे हुए हैं, या आज तक वो डिपार्टमेंट बना ही नहीं।
एक नया तंत्र बने। क्या हुआ फिर उसका?
<laughs> मैं खुद उदयपुर में था उस चिंतन शिविर में, और उसमें कई सारे संकल्प किए गए थे, उनको नाम दिया गया था उदयपुर संकल्प। तो उसमें सबसे बड़ा काम यह था कि इलेक्शन मैनेजमेंट डिपार्टमेंट बने और उसके किसी वरिष्ठ व्यक्ति को जो कई सारे चुनाव लड़ चुका हो उसको उसका हेड बनाया जाए और उसके बाद उसको फिर हर स्टेट में लागू किया जाए। आप अगर आपके पास, अगर उनके पास पन्ना प्रमुख है तो आप ब्लॉक लेवल से उसकी शुरुआत कीजिए।
तो वो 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 थ्योरी उदयपुर में ही रहेगी।
हाँ, मतलब अभी तक वो बन नहीं पाया। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि बीजेपी का जो सिस्टम चुनाव लड़ने का है, जो मशीनरी उनके पास है, जो ताकत उनके पास, आप देखिए अभी जो चुनाव हुए, चुनाव था मध्य प्रदेश का, मैं उदाहरण दे रहा हूं आपको। स्टार्टिंग में कोई ये बात नहीं मान रहा था कि वहां सरकार बीजेपी की बन जाएगी, सबको लग रहा था कि कांग्रेस कांग्रेस की तरफ आ रही है, लेकिन ऐसी ताकत झोंकी बीजेपी ने उस उस चुनाव में कि ये लोग आखिर तक हार नहीं मानते। कांग्रेस के अभी देखिए आप, अभी देश का चुनाव चल रहा है, अगर ये तीन फेज से पहले जब तक कोई कोई भी वोटिंग नहीं हुई थी, कांग्रेस पार्टी ये मान के बैठी हुई थी कि हम ये चुनाव हार चुके हैं। ये दोनों में बेसिक फर्क है कांग्रेस का और बीजेपी का। ये लोग हार नहीं मानते और ये लोग पहले से ही आ, इनके जो रणनीतिकार हैं वो तय कर लेते हैं कि नहीं रिजल्ट यही आने वाला है। मैं मैं किसी से पूछ रहा था, आ, ठीक ठाक स्ट्रेटेजिस्ट हैं।
हम्म।
मैंने पूछा कि अगर ज़रूरत पड़ी चार तारीख के बाद क्या टीडीपी, क्योंकि जो सबसे स्ट्रॉन्ग वाला ये बीजेपी का, वो इधर आ सकता है इंडिया अलायंस की तरफ?
इंडिया अलायंस की तरफ़।
तो वो कहते हैं कि ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। मैं क्यों? मतलब बस नहीं पड़ेगी। तो आप भी समझदार, उसका मतलब क्या नहीं ना, बा, नहीं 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 मैं वो नहीं कह रहा हूँ, वो तो ठीक है, वो तो सबको पता है, लेकिन फाइनली चार जून का तो वेट तो करना चाहिए ना हम लोगों को।
सब में सोचो तो हम खुल के बोलते हैं कि हाँ बीजेपी जीत रही है चुनाव। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
जनता क्या मैंडेट देगी, जनता किसको जिताती है, कितनी सीट देती है, जब तक वो आधिकारिक रूप से नहीं आ जाता आप कैसे हार मान सकते हो?
हम्म तो कांग्रेस अभी भी हार माने बैठी है।
नहीं, हार नहीं माने बैठी। मैंने आपको उदाहरण दिया कि बड़ा बड़ा हाइपोथेटिकल क्वेश्चन था मेरा कि क्या ऐसे हो सकता है, क्योंकि जो सबसे स्ट्रॉन्ग वाला एनडीए का है वो आज की डेट में टीडीपी है, जो ठीक ठाक सीट
हम्म वो वो तो ठीक है। हम्म। नहीं नहीं ये आपका ये आपका किसी जनरल एक्सपर्ट से बात कर रहे थे या कांग्रेस के किसी आदमी से बात कर रहे थे?
कांग्रेस के किसी स्ट्रैटेजिस्ट से
ओ ओके। और वो कह रहा है ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
जरूरत नहीं पड़ेगी।
अच्छा जी। बस ठीक है फिर तो हाल पता ही है फिर तो सबको क्या है।
तो मैं कहा यार नहीं, फिर मैंने उसको कहा, मैं कहा भाई अभी चार फेज के मतदान नहीं हुआ है और आपने अपना मन पहले से बना लिया है, तो ये बात तो मुझे भी पता है, तो तुम्हारे पे क्यों पार्टी इतने पैसे खर्च कर रही है?
हम्म सही बात है।
मुझसे ही पूछ लो ये बात, तो मैं बता दूंगा। अगर आज की डेट में पूछना है कि अच्छा 54 से कितना सीट बढ़ेंगी पता है? नहीं पता। 303 से कितनी घटेंगी पता है? नहीं पता। फिर तुम क्या स्ट्रेटेजिस्ट हो?
हम्म।
जो पार्टी तुम्हारे ऊपर खर्च कर रही है करोड़ों रुपए, वो किस बात के खर्च कर रही है? उनको बांट दो कार्यकर्ताओं में, कम से कम काम तो आएंगे, काम तो करेंगे वो लोग। तो ये एक डिफरेंस है बेसिकली इन दोनों पार्टियों की सोच में।
अच्छा।